नमस्ते दोस्तों, मैं Vijay Thakkar और आप लोगों का सबका स्वागत करता हूं हमारे एक नए स्टॉक्स फॉर द वीक के वीडियो में। सबसे पहले तो आज गणेश चतुर्थी है और मतलब आज इन द सेंस आप लोग जिस दिन वीडियो देख रहे हो उस दिन उसका सेकेंड डे है और जिस दिन मैं बना रहा हूं उसी दिन गणेश चतुर्थी है। तो आप सब लोगों को हैप्पी गणेश चतुर्थी और मैं विश करता हूं कि गणपति बाप्पा आप लोगों को लाइफ में हैप्पीनेस, वेल्थ और अच्छी हेल्थ आप लोगों को दे। और उसी के साथ मैंने हमारे चैनल पे कल एक वीडियो अपलोड किया था जिसमें मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया है कि मैं एक नई सीरीज़ शुरू कर रहा हूं जिसके अंदर मैं और आप जुड़ने वाले हैं। मतलब हम लोग एक बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव ले रहे हैं और I wish कि वो आप लोगों को पसंद आएगा। तो अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा है तो ये वीडियो के बाद ज़रूर देखना, उसकी लिंक मैं यहाँ पे डाल दूंगा। उसके अंदर आप लोगों को ये सीरीज़ किस बारे में है, क्या होने वाला है, कैसे ये सीरीज़ में आप पार्टिसिपेट कर सकते हो, उसकी सारी डिटेल मिल जाएगी। और सबसे एक अच्छी गुड न्यूज़, मुझे आप लोग बहुत सारे लोग बोलते थे कि सर आप कुछ एक ऐसा वेबिनार लेके आओ जिसके अंदर आप अपनी जो स्पेशलिटी है, जो आपका शॉर्ट टर्म ब्रेकआउट का जो मेथड है वो सिखाओ। तो मैंने ऐसा सोचा है कि 20 अक्टूबर को हम लोग एक वेबिनार रख रहे हैं और ये वेबिनार रहेगा 2 दिन का। 20 तारीख को हम लोग सीखेंगे Short Term Trading के बारे में, जो मेरी स्पेशलिटी है, जो मैं आप लोगों को एवरी संडे मंथली और वीकली ब्रेकआउट्स वाले ट्रेड बताता हूँ, तो वो कैसे मैं फाइंड आउट करता हूँ, पहले तो मैं आप लोगों को वो सिखाऊंगा। उसके बाद आप लोगों को हमेशा ये क्वेश्चन होता होगा कि विजय भाई मुझे तो 10-15 स्टॉक मिले हैं, अब वो 10-15 स्टॉक में से कौन से स्टॉक को सिलेक्ट करना चाहिए, किसे अवॉइड करना चाहिए, वो सारी चीज़ें सिखाऊंगा। उसके अंदर ट्रेड कैसे प्लान करना चाहिए, आइए मैं आप लोगों को मेरी वेबसाइट में दिखा देता हूँ। आप लोगों को मेरी वेबसाइट में जाना है, यहाँ पे आप प्रोडक्ट्स में जाओगे, देखोगे यहाँ पे आप लोगों को शॉर्ट टर्म वेबिनार का एक ऑप्शन मिलेगा। अब ये वेबिनार मैंने आप लोगों को जैसे बोला वो 2 दिन का रहेगा, 20 तारीख का और 21 तारीख का। 20 तारीख का टाइमिंग हमारा 10 से 1 का है और ये मुझे पता है ये टाइमिंग एक्सटेंड भी होने वाला है। लास्ट टाइम हमने एक वेबिनार रखा था 2 घंटे का जो चल, चल चुका 5 घंटे तक। तो ये वेबिनार भी अच्छा खासा टाइम ले सकता है क्योंकि मैं आप लोगों के क्वेश्चन आंसर सब लेता हूँ। ट्वेंटी फर्स्ट को हम लोग ने 11 से 1 का टाइम रखा है। सो बेसिकली 20 तारीख को आप लोग क्या सीखने वाले हो कि ये मेथड है क्या और कैसे स्टॉक सिलेक्शन करते हैं, कैसे ट्रेड प्लान करते हैं, रिस्क मैनेजमेंट, पोजीशन साइजिंग, सारी चीज़ें आप लोगों को बताऊंगा। आप लोगों को कैसे आपका प्रॉफिट ट्रेल करना चाहिए, कहाँ पे पार्शियल बुकिंग होना चाहिए, ये सारी चीज़ें सिखाऊंगा।
और साइकोलॉजी और माइंडसेट जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है हमारी ये मेथड में। और डे टू में हम लोग क्या करेंगे, जो भी हमने डे वन में सीखा है उसको डे टू में प्रैक्टिस करेंगे और देखेंगे कि लाइव मार्केट में कौन से कौन से ट्रेड और अपॉर्चुनिटी हम लोगों को मिलती है और कैसे हमारा ट्रेड प्लान हमें करना चाहिए। तो बेसिकली डे वन में आप लोगों का पूरा एक लर्निंग मेथड रहेगा और डे टू में उसे कैसे अप्लाई करना है वो आप लोगों को मिलेगा। तो ये अगर आप लोगों को रजिस्ट्रेशन करना है तो इसकी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहाँ पे जाके रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। अभी आते हैं हम हमारे आज के वीडियो के ऊपर। अभी देखो लास्ट वीक हम लोग ने देखा कि मार्केट में कुछ खास था नहीं, और अगर आप देखो मार्केट ने कोशिश तो बहुत अच्छी की ऊपर जाने की, पर एक बार ऐसा हुआ था जब यूएस मार्केट और ग्लोबल मार्केट बहुत नीचे थे, उस दिन हमारा मार्केट भी गैप डाउन खुला था, पर सेम डे उसी दिन रिकवर भी कर गया था। बट अगेन फ्राइडे को हमारे मार्केट में एक अच्छी खासी सेलिंग आई और हमने नेगेटिव क्लोज दिया है। तो अभी अगर हम लोग चार्ट में जाके देखते हैं तो ये निफ्टी का आप लोग मंथली टाइम फ्रेम का चार्ट देख रहे हो। अभी मंथली टाइम फ्रेम के हिसाब से लास्ट मंथ का जो हाई है और ये मंथ का जो हाई है वो हमारे लिए रेजिस्टेंस बनता है। तो मंथली टाइम फ्रेम में चार्ट में कुछ इतना बड़ा फ़र्क नहीं हुआ है, पर अगर आप वीकली टाइम फ्रेम पे देखोगे ना तो यहाँ पे एक चीज़ ध्यान देने वाली है। यहाँ पे अगर आप देखोगे ना तो एक तरीके से ये डबल टॉप बना है, ऊपर से यहाँ पे एक बेरिश एंगल फ्यू बना है। तो ये कैंडल स्टिक पैटर्न अच्छी नहीं होती है और वो भी टॉप पे बनती है, वो एक अच्छी बात नहीं है। देखो अगर फ्राइडे को मार्केट नेगेटिव होता है ना तो बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी है कि मंडे को भी मार्केट नेगेटिव खुलेगा, और अगर मार्केट मंडे नेगेटिव खुलता है तो हमारे लिए जो इम्पोर्टेंट सपोर्ट है वो यहाँ पे हमें सीधा 24,350 का दिख रहा है। और अगर यहाँ पे मार्केट होल्ड करता है तो ठीक है, अदरवाइज हम लोग और डाउन साइड जा सकते हैं। अगर आप लोग बैंक निफ्टी का चार्ट देखो तो बैंक निफ्टी का देखो, ये अगर आप मंथली टाइम फ्रेम का चार्ट देखोगे ना तो ये जो ट्रेंड लाइन है वो हमारे लिए अभी बहुत इंपॉर्टेंट है, और अभी के हिसाब से ये ट्रेंड लाइन का सपोर्ट लेवल बनता है 49,270। वीकली टाइम फ्रेम पे अगर आप देखोगे तो ये जो रिसेंट स्विंग लो है 49,650 के आसपास, ये ब्रेक होगा तो हम लोग नीचे की तरफ अच्छे खासे जा सकते हैं और यहाँ से फिर ये ट्रेंड लाइन को टच कर सकते हैं। और डेली टाइम फ्रेम में भी हमारे लिए वही इंपॉर्टेंट सपोर्ट है 49,650 का। तो ये मैंने आप लोगों को पूरा एक तरीके से इंडेक्स का एक व्यू बता दिया। अगर हम लोग एफ आई एस की बात करें तो लास्ट तीन दिन में वो लोग बायर थे, मतलब लास्ट हफ्ते में तीन दिन वो लोग बायर थे और दो दिन वो लोग सेलर थे। डॉलर इंडेक्स की बात करें तो वो नीचे से थोड़ा सा ऊपर आया है, एक तरीके से डबल बॉटम जैसा बनाया है, 101 के आसपास ट्रेड कर रहा है। इंडिया विक्स ये हफ्ते में थोड़ा बड़ा है, 15 के आसपास है, पर ये 15.20 एक नॉर्मल नंबर है। क्रूड ऑयल कंटिन्यूसली गिर रहा है, 67.75 डॉलर के पास आया है।
यूएसडी आईएनआर जो है वो अभी 83.89 पे चल रहा है। तो ये सारे पैरामीटर ठीक है। अगर हम लोग सेक्टर्स की बात करें तो लास्ट वीक में स्मॉल कैप और स्मॉल कैप 50 250 एफएमसीजी ये सारे सेक्टर अच्छे खासे चले थे और गिरने वाले सेक्टर में से सीपीएसई और पीएसयू बैंक, पीएससी इंडेक्स ये सारे ज़्यादा गिरे थे। खास करके पीएसयू बैंक ने फ्राइडे को अच्छी खासी सेलिंग दी थी। जब ये कोई ब्रोकिंग फर्म है या कोई एक रेटिंग एजेंसी है उसने एसबीआई को एक तरीके से डाउनग्रेड किया था। डाउनग्रेड तो नहीं किया था पर उनकी जो प्रॉफिटेबिलिटी है वो आगे जाके काम आएगी ऐसा सब बोला था। तो ये रहा हमारा मार्केट का पूरा एनालिसिस कि मुझे मार्केट क्या लग रहा है और क्या हो सकता है। अभी हम आ जाते हैं आज के हमारे स्टॉक्स के ऊपर। तो देखो आज है ना मेरे पास आप लोगों के बताने के लिए कुछ स्टॉक्स है, पर मैंने सोचा कि मैं आप लोगों को दो अच्छे स्टॉक्स बताऊंगा और बाकी के आप लोगों के ऊपर मैं होमवर्क करने के लिए छोड़ूंगा। तो आज का जो हमारा सबसे पहला स्टॉक है वो है गुजरात फ्लोरोकेम। और अभी जो आप लोग ये स्टॉक का चार्ट देख रहे हो ना, ये क्वार्टरली चार्ट देख रहे हो, मतलब एक जो कैंडल है वो एक क्वार्टर का है। अभी आप लोग मुझे बोलोगे कि विजय भाई ये कहाँ से हो गया, पहले आप मंथली दिखाते थे फिर वीकली दिखाते थे, अभी आप क्वार्टरली भी चार्ट देखते हो। तो देखो कभी-कभी मैं ईयरली चार्ट्स भी देखता हूँ, कभी मौका मिलेगा तो मैं आप लोगों को वो भी बताऊँगा, वो भी सिखाऊंगा। यही मेरा एक आप लोगों को हमेशा मैसेज रहता है कि आप जितने बड़े टाइम फ्रेम का चार्ट देखोगे ना उतना आपका एक्यूरेसी बढ़ेगा। ऑब्वियसली आपके जो ट्रेड है उसमें टाइम लगेगा उसको होने के लिए, बट आपकी एक्यूरेसी बहुत बढ़ जाएगी। तो चलो अभी हम लोग यहाँ पे एक ऑब्जर्वेशन करते हैं कि यहाँ पे क्या लग रहा है। आप देखो ये स्टॉक का जो आईपीओ है वो 2019 में लिस्ट हुआ था। उसके बाद अगर हम लोग सात सौ रुपये से देखें, ये स्टॉक ऑलमोस्ट चार हज़ार रुपये तक गया था। तो एक तरीके से आप बोल सकते हो कि ये ऑलमोस्ट फोर टाइम्स हो गया था। और उसके बाद अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखो, ये स्टॉक ऑलमोस्ट नौ क्वार्टर से, मतलब नाइन क्वार्टर से ये स्टॉक कंसोलिडेट कर रहा है। और अभी आप लोगों को पता होगा कि केमिकल स्टॉक्स अच्छे ही चल रहे हैं। मैंने आप लोगों के साथ एक जुबिलेंट इंग्रेविया शेयर किया था, वो ऑलमोस्ट वहाँ से 40 टू 45% चल चुका है। अभी ये एक और एक दूसरा केमिकल स्टॉक है जो मुझे अच्छा लग रहा है। अब ऐसा ज़रूरी नहीं है कि ये भी चलेगा क्योंकि वो वाला चला था, ऐसा मत सोचना, आप एनालिसिस को समझो, मैं कोई आप लोगों को यहाँ पे एडवाइस नहीं कर रहा हूँ। अब आ जाते हैं हम लोग मंथली टाइम फ्रेम के चार्ट पे। मैंने क्वार्टरली आपको इसलिए दिखाया कि देखो ये स्टॉक में कितना बड़ा कंसोलिडेशन चल रहा है। अब आप मंथली टाइम फ्रेम का चार्ट देखो, ये स्टॉक में अगर आप यहाँ पे नोटिस करोगे ना तो एक ट्रेंड लाइन अच्छी तरीके से बनती है। और अगर आप इसको ट्रेंड लाइन बनाते हो इसके ऑल टाइम हाई से और यहाँ पे रखते हो तो आप लोगों को क्लियरली दिखेगा कि स्टॉक अभी अपने रेजिस्टेंस के पास बहुत ही अच्छा खासा कंसोलिडेशन कर रहा है और किसी भी टाइम ये स्टॉक में एक अच्छा ब्रेकआउट हो सकता है। इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस इसका ऑल टाइम हाई है। एक बार ये 4173 ब्रेक कर देगा तो अपसाइड में अगर आप इसकी रेंज कैलकुलेशन करोगे तो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि इतनी मिनिमम रेंज तो अपसाइड में आएगी ही, और अगर वो रेंज का मैं लेवल देखूँ तो वो बनता है समवेयर अराउंड 5800 का। तो ऐसा नहीं है कि ये 5800 ही जाएगा, उससे नीचे भी जा सकता है, शायद ये उससे ऊपर भी जा सकता है अगर सेक्टर वाइज बहुत सारी चीज़ें अच्छी हुई तो। अगर आप इसका वीकली टाइम फ्रेम का चार्ट देखोगे तो देखो लास्ट वीक का कैंडल भी बहुत स्ट्रांग है और आप यहाँ पे इसका वॉल्यूम देखो वो भी बहुत स्ट्रांग है। तो ये स्टॉक आपकी वॉच लिस्ट में ज़रूर होना चाहिए एक शॉर्ट टर्म के लिए। और यही सारी चीज़ों को कैसे ढूंढते हैं, कैसे इसको ऑब्जर्व करते हैं, कैसे ट्रेड प्लान करते हैं, वही मैं हमारे वेबिनार में सिखाता हूँ। अभी हम लोग आज के दूसरे स्टॉक पे आते हैं जिसका नाम है यूटीआई असेट मैनेजमेंट। अभी देखो ये स्टॉक मैंने है ना मेरे ट्विटर पे बताया था आप लोगों के साथ। मैं जनरली आप लोगों के पास यहाँ पे आता हूँ तो संडे को एक वीडियो हमारा होता है वो शेयर करता हूँ, पर स्टॉक मेरा वेट नहीं करते ना कि मैं संडे तक रुकूंगा, स्टॉक तो कभी भी ब्रेकआउट कर देते हैं। तो मैं ट्विटर पे ज़्यादा एक्टिव रहता हूँ, वहाँ पे आप लोगों को लाइव अपडेट मिलती है। तो मैंने अपने ट्विटर अकाउंट में ये स्टॉक के बारे में शेयर किया था। अभी आप अगर यहाँ पे देखोगे ना तो पहले हम लोग यूटीआई का मंथली टाइम फ्रेम का चार्ट देखते हैं। देखो यहाँ पे भी आईपीओ इसका 2020 में आया था, फिर इसने हाई मारा था सितंबर टू 2021 में, उसके बाद ये स्टॉक कंटिन्यूसली नीचे गिरा और फिर वापस वो हाई ब्रेक कर रहा है। अगर आप यहाँ पे देखोगे तो ये स्टॉक का जो ब्रेकआउट है कुछ इतना बड़ा नहीं हो रहा है, मतलब अगर हम ईयर वाइज देखें तो ये ब्रेकआउट इतना बड़ा नहीं है, बट यहाँ पे देखने वाली क्या चीज़ है कि ये स्टॉक एक अच्छा ब्रेकआउट दे रहा है। अभी आप यहाँ पे देखो इसका ब्रेकआउट आया था 1212 के आसपास। अब आप इसका कैंडल देखो ब्रेकआउट के टाइम का कितना स्ट्रांग है, और आप इसके वॉल्यूम कैंडल को देखो तो ये एक पॉजिटिव चीज़ है। दूसरी बात यहाँ पे ये है कि जब मार्केट ऐसा गिरा फ्राइडे को, वो टाइम पे भी ये स्टॉक स्ट्रांग खड़ा था, तो वो एक अच्छी नोटिस करने वाली बात है। अगर आप लोगों को ये स्टॉक 1200 या 1250 के आसपास मिल जाएगा तो एक अच्छा रिस्क टू रिवॉर्ड बनता है। और अगर आप इसकी रेंज कैलकुलेशन करते हो और इसकी ब्रेकआउट के बाद रेंज कैलकुलेशन को आप ऐड करते हो तो आप लोगों को एक आइडिया मिलेगा कि ये स्टॉक अपसाइड में 1800 के आसपास जा सकता है। तो ये स्टॉक भी आप ध्यान रखिए। उसके अलावा मैं आप लोगों को बोलूँगा कि देखो आप लॉरस लैब पे भी ध्यान रखिए, ये कंटिन्यूसली डाउन साइड में अपने लोस को हाई बना रहा है और इसने 2-3 अटेम्प्ट यहाँ पे कर लिया है। अगर ये 484 के ऊपर रहेगा तो ये स्टॉक भी एक अच्छा आप लोगों को रिटर्न दे सकता है। उसके बाद पीपीएल फार्मा ने भी लास्ट वीक में अच्छा ब्रेकआउट किया। आईपीओ के बाद ये कंटिन्यूसली, आईपीओ तो नहीं, ये एक स्टॉक में से बाहर निकला था, उसके बाद कंटिन्यूसली ये स्टॉक गिर रहा था और अभी इसने अपना रिसेंट हाई ब्रेक किया है, पर इसका ब्रेकआउट 195 पे हुआ है, अभी ये 226 चल रहा है। तो आप लोगों को समझना पड़ेगा कि ये थोड़ा नीचे आएगा तो अच्छा बाय बनता है, अभी नहीं। और यहाँ पे भी आप रेंज कैलकुलेशन लगा के अपना टारगेट ढूंढ सकते हो। तो बस ये थे हमारे आज के सारे स्टॉक्स।
अगर आप लोगों को ये हमारे स्टॉक्स पसंद आए हैं तो आप हमें कमेंट्स में ज़रूर बताइए। एक चीज़ का है ना, आप बहुत अच्छी तरीके से ध्यान रखिए, मैं आप लोगों को यहाँ पे कोई स्टॉक रिकमेंडेशन देने के लिए नहीं आता, मैं आप लोगों को सिर्फ बताने की कोशिश करता हूँ कि Price action और वॉल्यूम एनालिसिस को देख के आप कैसे अच्छे ट्रेड प्लान कर सकते हो और कैसे अच्छी तरीके से आप एक रिटर्न जनरेट कर सकते हो। और सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट मेरे एनालिसिस में एक ही चीज़ होता है, हायर टाइम फ्रेम। आप लोगों को ऐसा लगेगा कि हायर टाइम फ्रेम में क्या ही होता होगा, पर आप लोग देखो, आप मेरे दो साल वाले, तीन साल वाले कोई भी वीडियो निकाल के देख लीजिए और आज वो स्टॉक का उसके बाद क्या हुआ वो देख लीजिए, तो आप लोगों को पता चलेगा कि हायर टाइम फ्रेम बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है स्ट्रेस फ्री Stock market में एक अच्छी तरीके से पार्टिसिपेट करने के लिए। तो अगर आप लोगों को ये चीज़ को अच्छी तरीके से सीखना है तो आप मेरा वेबिनार ज़रूर ज्वाइन करिए, और अगर आप सीरियस हो सीखने के लिए तो ही करिए, because हमने जो लास्ट वेबिनार रखा था ना, उसमें बहुत ऐसा हुआ था कि लोगों ने ज्वाइन तो किया था, पैसे भी भरे थे, पर जिस दिन वेबिनार था उस दिन ज्वाइन नहीं किया, और उसके बाद हम उन लोगों को फीडबैक के लिए कॉल भी कर रहे थे तो वो बोल रहे थे अरे कौन सा वेबिनार, अच्छा मैं तो भूल गया था, मुझे याद नहीं है। तो अगर आप ऐसे लर्नर हो तो प्लीज़ मुझे आपका कोई पैसा नहीं चाहिए। अगर आप सीरियसली सीखना चाहते हो तो आइए, मैं सीरियसली मेरी बहुत ज़्यादा एफर्ट्स डालता हूँ उसके अंदर, तो आप लोग भी अच्छे से सीखिए। और मैं आप लोगों को एक चीज़ बता देता हूँ कि वो वेबिनार बैठने के बाद आप लोगों को कोई और चीज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी जो मैं अभी करने वाला हूँ। और मुझे ऐसा लग रहा है कि अब तक का ये सबसे मेरा बेस्ट एक वेबिनार होने वाला है। तो अगर आप लोगों को ज्वाइन करना है तो उसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। और आप लोगों को मेरी नई सीरीज़ का पार्ट बनना है तो वो वीडियो जाके ज़रूर देखिए जो मैंने कल पोस्ट किया था। बस यही बोलना चाहता हूँ आप लोगों को, एक बार फिर से आप लोगों को हैप्पी गणेश चतुर्थी। गणपति बाप्पा आप लोगों को अच्छा लाइफ में आगे बढ़ाए, मैं वही आप लोगों के लिए विश करूँगा। अगर आप लोगों को हमारा ये आज का वीडियो पसंद आया तो आप हमारे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिए। देखो, आप अगर लाइक करोगे ना तो मुझे बहुत अच्छा लगता है और यूट्यूब हमारे वीडियोस दूसरे लोगों को सजेस्ट भी करता है। तो अगर आप लाइक कर दोगे तो मुझे पसंद होगा। अगर आप लोगों को ज़रा भी कुछ भी ये पूरे वीडियो में वैल्यूएबल पार्ट लगा है तो, तो बस अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। मैं मिलूँगा आप लोगों को ऐसे ही कोई नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।